नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Vipul Thakkar critical care medicine में CIMS HOSPITAL में एक्सपर्ट हूँ। आज मैं आपको कुछ माहिती देना चाहूँगा। सामान्यतः आम जनता में क्रिटिकल केयर मेडिसिन या सीरियस दर्दी को पहचानने में जानकारी नहीं होती है, तो आज आपको मैं या आपके ट्रीट करने वाले डॉक्टर, जनरल प्रैक्टिशनर की माहिती के लिए कुछ लक्षण बताना चाहूँगा जो आपको ऐसे दर्दी पहचानने में मदद करेंगे। ऐसे मैं आपको तीन लक्षण बताऊंगा, इसमें से एक या दो लक्षण हो तो आप जान सकते हैं कि दर्दी की स्थिति गंभीर है, जीवन का जोखिम है। ये तीन लक्षण है। लक्षण एक ये है कि दर्दी की होश की स्थिति कम होने लगे। लक्षण दूसरा है कि दर्दी की सांस की गति सामान्य न लगे, मतलब सांस की गति कम हो या ज्यादा हो। तीसरा लक्षण है दर्दी के या व्यक्ति के हाथ पांव ठंडे होने लगे या ब्लूइश लगने लगे, तो वजह चाहे कुछ भी हो, वजह हार्ट का अटैक हो सकती है, ब्रेन का स्ट्रोक हो सकती है, गंभीर प्रकार का इन्फेक्शन हो सकती है या पॉइजनिंग का भी रीजन हो सकता है। मगर जो भी वजह हो, ऐसी स्थिति में ऐसे दर्दी को पहचान के आपको तुरंत, मतलब पहले एक घंटे में, जिसको हम गोल्डन आवर बोलेंगे, उस एक घंटे में तुरंत ऐसी हॉस्पिटल में पहुंचाना जरूरी है जहां पे सही facility, ICU facility, critical care medicine team की फैसिलिटी, सही इक्विपमेंट जैसे कि वेंटिलेटर, बेड साइड डायलिसिस की सुविधाएं हो और आईसीयू एक्सपर्ट डॉक्टर की टीम हो, ताकि उनको जो नुकसान शारीरिक बीमारी है उसका प्रमाण एक हद से ज्यादा बढ़ ना जाए और जान के जोखिम से उनको बचा पाएंगे। तो इस बारे में मैं कहूँगा कि हमारे पास, अ, CIMS HOSPITAL में क्रिटिकल केयर एक्सपर्ट की अच्छी सुविधा और टीम है और आपके लिए मैसेज है कि time is life. Thank you.